जय हिंद फ्यूचर ऑफिसर्स, मैं अक्षय मौर्य आज आप सभी के साथ फिर से जुड़ा हूँ। जैसा कि हमारी स्प्रिंट सीरीज़ चल रही है कंटिन्यूस आप लोगों के लिए। स्प्रिंट सीरीज़ में अभी तक जो सीरीज़ है हम लोग यूट्यूब पे अपलोड कर चुके हैं, जैसे कि पहली इंग्लिश, साइंस, ज्योग्राफी, मैथ्स और पॉलिटी। आपने पॉलिटी पढ़ रखी होगी सुरभि मैम से, जो कि बहुत बेहतरीन पढ़ाती है, कंटिन्यूस आप लोग उनसे जुड़ रखे हो। जैसा कि आपका कंटिन्यूस फीडबैक भी मैं भी देख रहा हूँ और सुरभि मैम खुद देख रही है, बाकी के टीचर्स के भी आपके फीडबैक है, फिजिक्स वाले सर के लिए भी आपके अच्छे फीडबैक है। तो जैसे कि आप हमारी सीरीज़ को प्यार कर रहे हो तो ऐसा कंटिन्यूस करते रहे, क्योंकि ये सारे जो भी सीरीज़ है सिर्फ आपके लिए है। और इन एंड जैसा कि मैं नाम रख रखा है हम लोगों ने स्प्रिंट सीरीज़, इसका क्या मतलब है? स्प्रिंट सीरीज़ का सीधा सिंपल मतलब है कि ये एंड टाइम में जब आप, जैसे कभी आप हंड्रेड मीटर रेस दौड़ते हो या कभी दौड़ते हो तो वह एंड में जो आप स्प्रिंट मारते हो ना पूरी पावर से अपने टारगेट या विनिंग लाइन तक पहुँचने के लिए, जो एंड के सौ मीटर या दस मीटर होते हैं जहाँ पूरी स्प्रिंट से कोशिश करते हो, तो उस बेस पे रखा गया इसका नाम स्प्रिंट सीरीज, क्योंकि आपका एंड टाइम आ चुका है जहाँ आपको अपना पूरा हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना है। क्या देना है? पूरा हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना है, ठीक है। तो आप सभी ने जैसा कि इतना अच्छा पसंद किया है बाकी सारे सीरीज़ को, लेक्चर्स को, तो चलिए हम भी शुरू करते हैं हमारी हिस्ट्री के साथ। और आज हिस्ट्री में जो होगा वो पहला लेक्चर, मतलब पहला क्वेश्चन सेट जो होगा वो होगा Indus Valley Civilisation पे। इस पे हम कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी देखेंगे Indus Valley Civilisation के कैसे बने, क्या बने, क्यों बने, और साथ-साथ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी साथ-साथ पढ़ेंगे, ठीक है। तो चले चालू करते हैं आज का लेक्चर। और इसके जो भी पीडीएफ है आप वो हमारे Telegram पेज से, सॉरी Telegram ग्रुप से ले लेना। Instagram पे हमारा Indore Defence Academy का पेज है, उसे जाके ज़रूर फॉलो करें, ठीक है। अपडेट वहाँ भी आती है सारी, जो भी अपडेट होगी हमारे Instagram पेज से आपको मिल जाएगी और Telegram ग्रुप से मिल जाएगी, तो वहाँ ज़रूर Join करें Indore Defence Academy, ठीक है। तो चले चालू करते हैं आज का पहला question. All the following statement regard the Indus Valley Indus Valley Civilization are correct except leaving. एक चीज को छोड़ के बाकी सारे कौन से करेक्ट है, चलो पहले पढ़ते। The Indus Valley Civilization was advance in urban civilization. हाँ भाई ये बिल्कुल सही है, तो ये तो गलत हो जाना ऑप्शन, क्योंकि उनने पूछा है करेक्ट को छोड़ के बताओ। एक्सपेक्ट का मतलब है लीविंग, सिर्फ करेक्ट को छोड़ के बताना है ना। Iron was not known to the to the people, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि Indus Valley Civilisation किस एज की सिविलाइजेशन है? ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन है, है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो, it is difficult to say to which race of people belong, सही बात है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है किस रेस के पीपल बिलोंग करते थे। क्यों? क्योंकि हमने एक चीज़ देखी इसमें आ, कोई हमारे पास आ, किसी भी एक लाइन जो मैंने लिखवा रखी है नोट्स में अपने, it was a secular civilization, कोई एक पर्टिकुलर धर्म की बात नहीं बोल सकते। तो अब <coughs> यहाँ देखो फोर्थ वाला ऑप्शन, देखो तीन तो करेक्ट थे तो तीन तो गलत हो ही गए, तो आंसर क्या हो गया? आंसर ऑप्शन डी हो गया। The people knew nothing about the agriculture. ऐसा कैसे हो सकता है हम एग्रीकल्चर के बारे में नहीं जानते? क्यों? इंडस वैली सिविलाइजेशन में फर्स्ट टाइम क्या होगा था, सभी को पता होगा। फर्स्ट टाइम जो ग्रो हुआ, इसका क्वेश्चन आज भी है, मैं क्वेश्चन के साथ शायद है इस पीपीटी में या इस स्लाइड में क्वेश्चन होगा वो, तो अपन उस पर भी डिस्कस करेंगे। और कंटिन्यूअस एग्रीकल्चर के बारे में जान रहे थे, बहुत बेहतरीन ट्रेड चल रहा था, ये सारी चीज़ें हैं। चलो एक चीज़ है, सीधी सिंपल बात है जो मैं थोड़ा सा आपको एक ग्लिम्स दूंगा स्टार्टिंग में। पहला, जब भी इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ो तो उसके चार फेसेस कर दो। पहला फेस कर दो कौन सा? Pre Harappan civilization, early Harappan civilization, mature Harappan civilization और डिक्लाइन। इसमें क्या आपने देखा है? सेटल्ड एग्रीकल्चर, मतलब विलेज सेटलमेंट, ठीक है, विलेज सेटलमेंट प्री हरप्पन में। Early, early Indus valley civilization या हरप्पन सिविलाइजेशन में हमें क्या देखने मिला है? विलेज टू अर्बन, ये ट्रांजिशन पीरियड है विलेज टू अर्बन, और इसी को क्या बोला गया है? फर्स्ट अर्बनाइजेशन ऑफ इंडिया, इसी को बोला गया है विलेज टू अर्बन को। दूसरा मेच्योर में हमने क्या देखी है? लार्ज सिटीज देखी, मतलब अर्बनाइजेशन कंप्लीट हो चुका है। Large cities like Mohenjodaro, Harappa, Lothal, Rakhigarhi, ये कुछ साइट है हमने मेच्योर पीरियड में देखी जहां अर्बनाइजेशन कंप्लीट हो गया। और डिक्लाइन कहाँ से हमें पता चलता है? स्पेशली लोथल से पता चलता है decline of Indus valley civilization. तो ये चार फेजेस में डिवाइड कर लो, आपके सारे फैक्ट इसमें से कंप्लीट हो जाएंगे। अब जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे कोई आदमी गांव में रह रहा है तो क्या होगा? मड कच्ची ईंटें होगी। अब शहर में रह रहा है तो बर्न ब्रिक्स होगी। ये क्लासिफिकेशन हो गया दो चीज़ों का। क्या मेच्योर में अर्बनाइजेशन हो गया, मतलब यहाँ बर्न ब्रिक्स है, <coughs> प्री में गांव में तो मड ब्रिक्स है, बर्न ब्रिक्स एक स्पेशल वो है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं शॉर्टकट जो आपको याद करवा सकते हैं फैक्ट। चलो तो आज अपन दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Out of the following remains excavated in the Indus Valley Civilization, which one indicates the commercial and the economic development? भाई वो सीधी चीज़ ये पूछ रहा है कि एक चीज़ ऐसी बताओ जो जैसे बताती है या इंडिकेट करती है किस ओर, कमर्शियल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट की ओर। तो क्या है, चलो ऑप्शन देखते हैं अपन। पॉटरी नहीं बाबा, सील डाउटफुल है, बोट्स नहीं, हाउसेस नहीं, सील। क्यों? सील क्या है? एग्रीकल्चर सील्स भी हमें फाउंड हुई है। कहाँ से फाउंड हुई है? हड़प्पा से, ठीक है। और एक एग्रीकल्चर सील हमें कहाँ मिली? मेसोपोटामिया में मिली, जहाँ से हमें पता क्या चलता है ट्रेड के बारे में ना, इस वजह से हमें पता चलता है इकोनॉमिकल एंड सोशल डेवलपमेंट। चलो next, the earliest city discovered in India was, कौन सी है? Option A Harappa, the earliest city is Harappa. चलो थोड़ी इसके बारे में बात कर लें हम हड़प्पा के बारे में, कि आगे चल के चलो यहीं बात करते हैं, फिर आगे अपन सब क्वेश्चन आंसर करेंगे। पहली चीज 1853 अलेक्जेंडर कनिंघम साहब को एक सील मिलती है, कहाँ मिलती है? हड़प्पा वाले रीजन में। आज वो पाकिस्तान में, पर उस समय कहाँ हुआ करता था? इंडिया में, मतलब हमारे अखंड भारत में। अखंड भारत सपना सभी का है और सबका हमेशा रहेगा और ये पूरा करके रहेंगे अपन, है ना। तो इंडिया में आता था कौन? हड़प्पा रीजन, ये छोटा सा एक कस्बा था, वहाँ सील मिलती है कौन सी? 1853 में अलेक्जेंडर कनिंघम को कौन सी सील? फर्स्ट सील और हड़प्पन सिविलाइजेशन, फर्स्ट सील। उसमें क्या था? 6 रिटर्न कैरेक्टर्स थे और एक बुल था। ये सील मिलती है ना 1853 में, इसलिए ऑटोमेटिकली पहली सिटी कौन सी मिली है? वो है हड़प्पा, ठीक है। किसके द्वारा ढूंढी गई? ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके हमें बताएंगे, जिसका आंसर आप हमें तुरंत दोगे, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। One of the following site from where the famous bull seal. देखो आ गया क्वेश्चन, अब तो ये गलत नहीं, मैं इसका आंसर नहीं दे रहा, मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे मुझे इसका आंसर, ठीक है। मैं ये क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ क्योंकि इसके पहले आंसर दे चुका हूँ, कहाँ मिली थी seal. Famous bull seal of Indus valley civilization was founded, ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ दिया क्वेश्चन मार्क बना के, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। मेहनत कर रहे हैं तो यार कमेंट तो करो यार। चलो, who discovered the Indus valley civilization, किसने इंडस वैली सिविलाइजेशन को डिस्कवर किया? तो option C will be the right answer, Dayaram Sahni ji. Dayaram Sahni ji ने सिर्फ डिस्कवर किया था, ठीक है, इससे ज़्यादा और क्या है, कुछ नहीं है। अब बाकी हम आगे समझेंगे चीज़ें। दयाराम साहनी।
कौन सा question? Question six, the earliest city discover in the Indus valley, ये क्वेश्चन आ चुका है, इसका आंसर आप दोगे, छोड़ दो। Which among the following has not been found, found in the excavation of the Harappan site? भैया हड़प्पन साइट की खुदाई में क्या नहीं मिला बताओ। देखो ड्रेन एंड वेल्स मिला, गलत हो गया। फोर्ट मिले, हाँ मिले। रिजर्वर मिला, रिजर्वर में कौन सा, कौन सा ग्रेनरीज वाला। टेम्पल्स विद शिखर, भैया कोई टेम्पल ही फाउंड नहीं है तो शिखर की तो बात खत्म हो गई। There was no temple at that time in Indus Valley civilization. Who among amongst the following is associated with the studies of Harappan civilization? Harappan civilization के साथ किसकी स्टडी से जुड़ा जाता है? तो ये इसका सही आंसर होगा एम एस वाट साहब को। एम एस वाट साहब दयाराम साहनी जी के साथ एक्सकेवेशन में थे, ठीक है, इंडस वैली हड़प्पा में, ठीक है। ये लो आंसर बता दिया किसने हड़प्पा को ढूंढा था, ठीक है, ये थे उस खुदाई में। तो उनने उस ऑब्जर्वेशन पे, इस ऑब्जर्वेशन पे एक बुक लिख रखी है जिसका नाम है excavation of Harappa. M S Watt साहब की बुक है ऑब्जर्वेशन पे। किसके ऑब्जर्वेशन पे? हड़प्पा की। क्या नाम है बुक का? <coughs> एक्सकेवेशन ऑफ हड़प्पा। ये बुक याद रखना, ये बुक किसकी है? एम एस वाट साहब की है। अब इससे ज़्यादा और क्या बता दूं तो मैं साथ साथ कनिंघम साहब का नाम आ गया, अलेक्जेंडर कनिंघम 1853 फर्स्ट सील जिनको फाउंड हुई है, कहाँ हुई है? हड़प्पा वाले जोन में। उसके बाद ही तो वहाँ खुदाई चालू हुई है और दयाराम साहनी और एम एस वाट साहब के द्वारा किया गया। ठीक है, the Harappans we are the earliest people to produce, क्या प्रोड्यूस किया ये काट दो, ये मिसप्रिंट है। प्रोड्यूस सबसे पहले क्या प्रोड्यूस किया था, ये मैंने बात भी की थी, सबसे पहले प्रोड्यूस हुआ था कॉटन, फर्स्ट टाइम, याद रखना फर्स्ट टाइम प्रोड्यूस हुआ है cotton, cotton Indus valley civilization में, मतलब चाहे वर्ल्ड इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात हो चाहे वर्ल्ड की बात हो। अब ये आ गया मेरा फेवरेट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बहुत मज़ेदार होते हैं, मुझे बहुत पसंद भी आते। कैसे? Match the following and choose the correct option. Mohenjodaro, Harappa, Kalibangan, Lothal. Statue of priest, port, plough, plough marks and the great bath. देखो अब इसमें से मुझे एक चीज़ है, चलो तुम लोग के लेवल से बात करें, बिल्कुल छोटे से, ज़ीरो से, जो जो बिल्कुल नए हैं, जो पहली बार एग्ज़ाम दे रहे होगे या जो तैयार अभी हुए हैं, उनके लिए एक चीज़ ऑप्शन अपन ढूंढते हैं जिनको मदद होगी। पहली मदद होगी लोथल। लोथल तो आप सभी को पता है क्या है लोथल में, पोर्ट है। क्यों? पोर्ट सिटी है ना लोथल, तो ये लो पोर्ट सिटी मिला दूँ। डी का टू, डी का टू कहाँ गिवन है? डी का टू कहीं गिवन नहीं है, मतलब ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पर हम तब भी थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग लगाएंगे, कभी कभी यूपीएससी इसको भी टफ कर देता है, है ना। तो अब बात आ जाओ कहाँ की, कालीबंगन छोड़ दो, चलो मोहनजोदारो।
या हम बात करें कहाँ, हड़प्पा, हड़प्पा से क्या मिला था? स्टैचू ऑफ प्रीस्ट मिला था। तो बी का वन, बी का वन ये हो गया, कहीं गिवन है नहीं, कर काट दो, ठीक है। अब सीधा सीधा आंसर आपके सामने, कालीबंगन का थ्री है तो प्लॉगलैंड और मोहनजोदारो का है द ग्रेट बाथ, तो क्या हो गया, ए का फोर सही है, बी का वन, सी का थ्री, डी का four. Option A will be the right answer. ऐसा भी तो आप कर सकते हो जो आपको मदद करे। चलो, how were the street of cities of Indus Valley Civilization? भैया रोडें कैसी होती थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की? Wide and straight, narrow and unhygienic तो हो ही नहीं सकती, स्लिपरी तो हो ही नहीं सकती, नैरो एंड कर्व्ड भी नहीं हो सकती। कैसा ग्रिड सिस्टम ना, नाइन्टी डिग्री एंगल, क्लास में कई बार बताया नाइन्टी डिग्री एंगल पे, मतलब हर घर के सामने से एक रोड निकलती थी, जो आज की करंट सोसाइटी है उस टाइप का। In Harappan civilization was discovered in which year? Harappan civilization किस ईयर में डिस्कवर्ड हुई है? नाइनटीन ट्वेंटी वन बाय दयाराम साहनी जी। अब सुनो, इधर से आईवीसी का एक मैप देख लो जो कई बार क्वेश्चन में आया। इस बार यूपी पीसीएस दो हज़ार तेईस के एग्जाम में प्री में एक क्वेश्चन था, मैंने पहले बता दिया क्या क्वेश्चन था, सुन लो। पहले मैप बना दूं, बना लेना अपनी किताब में, जितनी ज़्यादा एंड में मदद हो सकती है कर रहे हैं हम सब, तो बनाते जाओ। तो पहला जम्मू कश्मीर, ये नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। अब इसके डायमेंशन देखो, बॉर्डर बना रहे हैं हम, तो नॉर्थ में कहाँ तक है? मांडू, जम्मू कश्मीर, चेनाब रिवर, चेनाब रिवर ये यहाँ तक है। यहाँ कहाँ है? आलमगीर पर मेरठ, उत्तर प्रदेश। साउथ में कहाँ है? दैमाबाद, महाराष्ट्र। रिवर कौन सी है? गोदावरी। यहाँ क्या है वेस्ट में? बलूचिस्तान। रिवर कौन सी है? दास्ता, बलूचिस्तान, दास्ता रिवर। ये एक्सटेंट है। अब ईस्ट टू वेस्ट जो है वो सोलह सौ किलोमीटर का एक्सटेंट है और ये चौदह सौ किलोमीटर का एक्सटेंट है। कौन? नॉर्थ टू साउथ, मतलब विथ में ये फैली हुई थी, ठीक है। ये हो गया आपका चार्ट रेडी। तो इस चार्ट के अनुसार एक चीज़ याद रखना, रिवर कहाँ है? दास्ता रिवर मौजूद है, हाँ मौजूद है। चेनाब रिवर मौजूद है, हाँ मौजूद है। गोदावरी मौजूद है, हाँ मौजूद है। तो रिवर कहाँ मौजूद नहीं है? ईस्ट पार्ट में, जो एंडिंग पार्ट है आलमगीरपुर ऑफ मेरठ में। याद रखना ये चीज़, मिस्टेक बिल्कुल मत कर देना, छोटी है माइनर।
और जिसने करी फिर मैं बताऊंगा। Which statement on the Harappan civilization is correct? अब बताओ हड़प्पन सिविलाइजेशन की कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। चलो पढ़ते हैं अपन। हॉर्स सेक्रीफाइसेस वाज नोन, नहीं बाबा कोई सेक्रीफाइस। काउ वाज स्केर्ड है, नहीं बिल्कुल नहीं। द कल्चर वाज जनरली स्टैटिक, नहीं। कौन सा आंसर है? Pashupati. Option C will be the correct answer. Which was the biggest building in the Mohenjodaro? यार बिगेस्ट बिल्डिंग इन मोहनजोदारो, नहीं नहीं नहीं, two storey. Granaries we are the biggest building. बड़ी बड़ी ग्रेनरीज बना, ग्रेनरीज क्यों बनाई जाती थी? To store grains in a form of tax, tax है ना, याद रखना। ग्रेनरीज इसलिए बनाई जाती थी। इसमें कोई गलती मत कर देना, कहीं से कोई भी मिस्टेक करेगा तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है। अब द बिगेस्ट सिटी की बात हो गई है ना, यहाँ तक ठीक है, बिगेस्ट सिटी की। तो लार्जेस्ट सिटी याद रख लो, लार्जेस्ट सिटी राखीगढ़ी। लार्जेस्ट सिटी कौन सी है? राखीगढ़ी। जब तक राखीगढ़ी फाउंड कंप्लीट खुदाई नहीं हुई थी तब तक हम मोहनजोदारो को माना करते थे, पर अब लार्जेस्ट सिटी है राखीगढ़ी, इसमें मिस्टेक मत कर देना मेरे शेरों। तो statue was the important creation of the people of Indus Valley civilization. भैया किसका स्टैचू बहुत इंपॉर्टेंट था? नटराज बिल्कुल नहीं, बुद्धा थे ही नहीं, नरसिम्हा भी नहीं थे। कौन सा? डांसिंग गर्ल। डांसिंग गर्ल का स्टैचू कहाँ फाउंड हुआ है? ये क्वेश्चन मार्क है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कहाँ फाउंड हुआ है। क्या डांसिंग गर्ल का स्टैचू? ये तो बहुत सरल है, तुम सबको लोकेशन पता है, जिस जिसने बैच कर रखा है complete. The essential feature of the Indus Valley civilization was, essential feature क्या है इंडस वैली सिविलाइजेशन का? ऑर्गेनाइज सिटी लाइफ। भैया जो उनकी सिटी थी आज भी क्या है, बेस्ट टाउन किन की? आईवीसी वालों की, इसलिए आज हम उन्हें पढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा बेस्ट टाउन प्लानिंग फीचर्स उनके पास थे और हाइजेनिक भी थे बहुत ज़्यादा, याद रखना। The first metal use by man was copper. पहला मेटल कॉपर है, ठीक है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं। आयरन का फाउंड होगा, आप सभी को पता है। चलो ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, ऐसे भी यूपीएससी सीडीएस में एनडीए में आ जाते हैं, तो ये भी डाला है। Consider the following statement and select the correct answer from the codes given below. Mohenjodaro, Harappa, Ropar and Kalibangan are the important place of Indus Valley civilization. हाँ भाई, the Harappans Harappan, sorry, Harappan people developed plan, planned cities with the network of street and drainage system. Option 1 भी करेक्ट है, ऑप्शन 2 भी करेक्ट है। Harappan people did not know use of metal, नहीं भाई ये गलत है, तो option A will be the correct, 1 and 2 are the correct option, याद रखना ये बात है ना, इसमें गलती मत करना। Which one of the following was not known to Harappan? भैया हरप्पन को क्या नहीं पता था? वेल्स पता थे, ड्रेन्स पता थी, आर्चरी पता थी, पिलर्स नहीं पता थे। तो option B will be the correct. Pillars के साथ साथ और क्या क्या एब्सेंट था? चलो एब्सेंट वाली बात जिसमें छूटे ना, टेम्पल्स वे आर एब्सेंट, अभी क्वेश्चन हो चुका है। स्टोन बिल्डिंग्स, स्टोन बिल्डिंग्स, कॉइन्स, ठीक है, हॉर्स और लॉयन, इन सबको एब्सेंट थे, इनको पता नहीं था इन सब चीज़ों के बारे में, है ना। तो ये सारी चीज़ें याद रखना, temple, stone buildings, coins, horse and lions, ठीक है। चलो, which match the list 1 and list 2, select the correct answer of using codes given below. Let's list 1, list 2, नाम दे रखे हैं कुछ जगह के नाम है और उनके में पाए जाने वाली चीज़ें। अब इसको भी हम उसी तरीके से करेंगे। Lothal option A, option A A A, तो डॉकयार्ड जो तो पता ही होगा। कालीबंगन ब्लॉक्ड फील्ड। चलो अब देखो ए का 2 गिवन है कहाँ, दो जगह डी और बी में, तो ए काट दो और सी काट दो, चलो काट दिया। अब कालीबंगन बी का 1 कहाँ गिवन है, बी का 1 डी में भी गिवन है और बी में भी गिवन है। देखो मैं इसी टाइप के क्वेश्चन की बात कर रहा था, ये बहुत कंफ्यूज करते हैं। अब आगे धोलावीरा, अब तो भैया सर ये तो आपको ही बताना पड़ेगा। Dholavira an inscription comprising 10 large size sign of the Harappan script. Dholavira से ही हमें हरप्पन स्क्रिप्ट मिली है, मतलब सी का 4, सी का 4 कहाँ गिवन है, सिर्फ बी में गिवन है, तो डी भी गलत हो गया, B will be the correct answer, मतलब डी का 3 हो जाएगा, डी का 3 terracotta ripple of a plough, ठीक है, ये हो गया option B will be the correct answer, 2143, correct pair will be 2143। The social system of Harappan was, क्या था सोशल सिस्टम? फेयरली एलिगेटेरियन, मतलब सा, सामान्यवादी, मतलब, मतलब सबको बराबर इक्वलिटी से देखने वाले, वहाँ कोई वो नहीं था high class low class starting में, एंड में जाके भली हुआ है जहाँ हमें उनकी बरियल प्रैक्टिस से पता चलता है। चलो बरियल प्रैक्टिस की बात करी गई है तो आर थर्टी सेवन सेमेट्री करके एक साइट है, कहाँ साइट है? हड़प्पा में, तो वहाँ हमें क्या मिला है? वुडन कॉफिन मिला है, याद रखना वुडन कॉफिन। अब बरियल प्रैक्टिस की बात करी गई है तो नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में, नॉर्थ में क्या होता था, हेड होता था, और साउथ में क्या होते थे, लेग्स होते थे, ऐसा गाड़ते थे। और जो कब्र बनाते थे या तो वो रेक्टेंगुलर होती थी या तो वो ओवल होती थी, ठीक है। ये तीन चीज़ें याद रखना। आर थर्टी सेवन सेमेट्री जो साइड, साइड है कहाँ, हड़प्पा में, वहाँ में क्या मिला था, वुडन कॉफिन मिला था। <coughs> Sorry. The organic relation between the ancient culture of the Indus Valley and the Hinduism of today is proved by the worship of. अब हम कैसे इंडस वैली को, देखो ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, और हिंदुज्म को कनेक्ट करते हैं, क्योंकि उस समय तो हमें ज़्यादा अंदाज़ा है नहीं, तो हम कनेक्ट कैसे करते हैं, बात ये है। जैसे कई इंस्क्रिप्शंस मिले हमें, कई डिज़ाइनें मिली है जहां हमने देखा है, एक तो पशुपतिनाथ जी की पूजा, पशुपतिनाथ बहुत नाम आ रहा है, इंद्र की और मदर गॉडेस, मदर गॉडेस में योनि, ये पूजन हमें पता, मतलब इंस्क्रिप्शन से या कुछ जो हमें डाटा मिले है या, अ, कोई स्क्रिप्ट मतलब इमेज फाउंड हुई है बनी हुई, तो उससे पता चला। अब पशुपतिनाथ, पशुपतिनाथ की जो इमेज है या सील बोलेंगे, वो कहाँ से फाउंड हुई है, मोहनजोदारो से, याद रखना, मोहनजोदारो से, ठीक है। तो हमें कहाँ से पता चलता है उस समय का कल्चर और हिंदुज्म का कल्चर, पशुपति, इंद्र और मदर गॉडेस। मदर गॉडेस में कौन है, योनि है, ठीक है। आ जाओ। Which of the following material was mainly used in the manufacturing of Harappan seal? भाई ना ब्रॉन्ज, कॉपर, आयरन तो होता था, पर इंपॉर्टेंट है टेरिकोटा, इंपॉर्टेंट हो। टेरिकोटा क्या होता है, सॉफ्ट स्टोन होता है, याद रखना, सॉफ्ट स्टोन होता है टेरिकोटा, बिल्कुल यहाँ कोई गलती मत कर देना, ठीक है। और सॉफ्ट स्टोन कैसा होता है, उसका नाम क्या है, स्टेटाइट, स्टेटाइट, स्टेटाइट करके एक स्टोन होता है, तो उससे बनाया जाता है, ठीक है। और उसके अलावा सील और काय काय से बनाई जाती है, सील और काय काय से बनाई जाती है, तो वो सारे एलिमेंट होते हैं, पर इंपॉर्टेंट एलिमेंट है ब्रॉन्ज, ठीक है, ये याद रखना। ब्रॉन्ज हो गया, कॉपर हो गया, ये सारे जो एलिमेंट है उससे भी बनाए जाते हैं, पर यहाँ टेरिकोटा गिवन है इसलिए हम टेरिकोटा के साथ जा रहे हैं इस ऑप्शन में। अगर टेरिकोटा नहीं होता तो हम या ब्रॉन्ज के साथ या कॉपर के साथ जाते। क्यों? क्योंकि टेरिकोटा कैसे स्टेटाइट का बना है, आपने ये पढ़ रखा है, सील मेड ऑफ स्टेटाइट, और टेरिकोटा भी वही है सॉफ्ट। चलो ये रुक जाओ, टेरिकोटा मतलब स्टेटाइट, स्टेटाइट मतलब सॉफ्ट स्टोन, ठीक है। अब गलती मत करना। Which was the only city of Indus without fortification? भैया फोर्टिफिकेशन कहाँ नहीं है, फोर्टिफिकेशन सिर्फ नहीं है चंदौरी में। और चंदौरी में क्या बनता है, लग्जरी आइटम। बहुत सारे लग्जरी आइटम कहाँ बनते थे, चंदौरी में। ये लो यहाँ से दूसरा फैक्ट भी लेके चले जाओ आज हमारे साथ।
चलो आज का लास्ट क्वेश्चन, अगर ज़्यादा स्पीड में बोल रहा हूँ तो बता देना, कमेंट कर देना, तो स्लो बोलूँगा, है ना, आराम से। पर क्या, चलो देखते हैं, अपन बात करेंगे इस मैटर पे, है ना। The worship of mother goddess was related to, worship of mother goddess किससे रिलेटेड है? मदर गॉडेस से रिलेटेड है with the Indus valley civilization. Mother goddess मतलब देखो, मदर गॉडेस योनि को मदर गॉडेस बोला करते थे वो लोग, ठीक है, या मैत्री शक्ति, ठीक है, ये वर्ड यूज हुए यहाँ, हमने वैदिक सिविलाइजेशन में नहीं देखा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। और जैसे कि अगर आपको हमारी सीरीज़ स्प्रिंट सीरीज़ पसंद आ रही है तो जो भी है शेयर वगैरह करते रहना अपने दोस्तों में, हम कोई कुछ बोल नहीं रहे हैं। और जो भी फैकल्टीज़ का आपको पढ़ाना पसंद आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर देना, ठीक है। और कोई भी डाउट हो एग्ज़ाम के पहले तो कमेंट कर देना, उस पर लेक्चर बना देंगे। चलो तो आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलेंगे अगली क्लास में। जय हिंद। चलो अपना सब ध्यान रखना, अगले लेक्चर में मिलते हैं।